तो ये देखिए, कितनी ज़बरदस्त लग रही है ना सब्ज़ी देख करके। सब्ज़ी का कलर देखिए, सब्ज़ी का टेक्सचर देखिए। Hello friends, welcome to my channel. आज बनाएँगे बहुत ही टेस्टी सी कटहल की सब्ज़ी। कटहल का सीज़न स्टार्ट हो चुका है तो मार्केट में बहुत ही ताज़े ताज़े छोटे छोटे कटहल मिल जाते हैं। तो ये मैंने आधा किलो कटहल लिया है और ये बिल्कुल ताज़ा कटहल है और इसे मैंने काट करके नमक के पानी में डाल करके रख दिया था कि जिससे इसका कलर जो है काला ना पड़े। तो कटहल को जब भी काटे तो तुरंत नमक के पानी में डाल दें। और ये मैंने लिया है दो बारीक प्याज काट के, दो टमाटर पीस करके ले लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया है, लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची का पेस्ट बना करके लिया है। तो चलिए सब्जी बना लेते हैं। तो कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है, अब इसमें हम तेल ऐड कर लेंगे क्योंकि कटहल को हमें फ्राई करना है। तेल को गर्म होने देंगे। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है, अब यहीं पे हम कटहल को तेल में डाल देंगे। तो सारे कटहल को हम एक ही साथ फ्राई कर लेंगे। कटहल को फ्राई करके बनाने से कटहल की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। कटहल को हम कढ़ाई में फैला देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से फ्राई हो सके। तो एक साइड से कटहल को हम फ्राई होने देंगे। कटहल को हम सुनहरा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और कटहल को हमेशा फ्राई करके ही बनाना चाहिए, इससे क्या कटहल की जब सब्जी हम बनाते हैं तो कटहल उसमें बिखरता नहीं है। तो कटहल पे हमारे अच्छा सा सुनहरा कलर आ चुका है, ये अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। तो कटहल को हम निकाल लेंगे और आप कटहल की रंगत को देख सकते हैं। तो कढ़ाई में से मैंने तेल को कम कर लिया है, तेल हमारा गर्म है। यहीं पे एक चम्मच जीरा ऐड कर लेंगे, एक तेज पत्ता डाल देंगे, तीन लौंग डाल देंगे और ये मैंने बड़ी इलायची ली है तो इसको तोड़ करके डालेंगे। तो मसाले हमारे चटक चुके हैं। अब यहीं पे ये प्याज भी ऐड कर देंगे और प्याज को हम अच्छी तरीके से भूनेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। तो प्याज हमारी थोड़ी भुन चुकी है। अब यहीं पे हम लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट ऐड कर देंगे एक चम्मच और इसको भी प्याज के साथ भून लेंगे जब तक कि अदरक लहसुन का कच्चापन ना निकल जाए। और गैस की फ्लेम को मैंने तेज़ ही रखा है।
तो देखिए प्याज हमारी कितनी अच्छी तरीके से भुन चुकी है, ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब यहीं पे हम मसाला ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे। अब यहीं पे हम थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे ताकि मसाले हमारे जले ना। और अब मसालों को हम अच्छी तरीके से भूनेंगे जब तक कि मसालों में से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। और मसालों को हम चलाते हुए ही भूनेंगे। और गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है। तो देखिए मसाले हमारे कितने अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। अब यहीं पे हम एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर देंगे। कसूरी मेथी को ही मसाले में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मसाला हमारा कितना दानेदार हो चुका है भुनते भुनते। अब यहीं पे हम टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को भी हम अच्छी तरीके से भूनेंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए। अब टमाटर डाला है तो तुरंत ही हम नमक भी डाल देंगे, जैसे कि टमाटर हमारा जल्दी पक जाएगा। तो एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे और अच्छे तरीके से मिला लेंगे। तो हम चलाते हुए ही भूनेंगे। तो ये देखिए मसाला हमारा अच्छी तरीके से भुन चुका है, ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब यहीं पे हम कटहल ऐड कर देंगे और कटहल को अच्छी तरीके से मसाले में मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक मसालों के साथ कटहल को भूनेंगे। और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखा है। एक मिनट के करीब हो चुका है कटहल को मसाले के साथ भूनते हुए। यहीं पे हम पानी ऐड कर देंगे। एक गिलास पानी ऐड करेंगे। ये मैंने गर्म पानी लिया है। आप सब्जी में ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हैं, पतली या गाढ़ी। तो मैं लिटपिटी बना रही हूँ, इसलिए मैंने पानी कम डाला है। अब इसको अच्छी तरीके से एक बार मिक्स कर लेंगे। आप इस तरीके से कटहल की सब्ज़ी बना करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। इसका स्वाद बहुत ही लाजवाब आता है। अब कटहल को हम ढक करके धीमी आंच पे पकाएंगे छः से सात मिनट तक, ताकि कटहल अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए।
छः से सात मिनट हो चुका है कटहल को पकते हुए, तो हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए कितनी ज़बरदस्त लग रही है ना सब्जी देख करके। सब्जी का कलर देखिए, सब्जी का टेक्सचर देखिए। अब हम कटहल को चेक कर लेते हैं। तो देखिए बहुत अच्छी तरीके से कटहल हमारा पक चुका है। सब्जी हमारी बन करके तैयार है। अब यहीं पे हम थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे और हरे धनिया को भी हम अच्छी तरीके से सब्जी में मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को करेंगे बंद और मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए कटहल की बहुत ही ज़बरदस्ती सब्जी बन करके तैयार है। और कटहल की सब्जी को बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बनाया है मैंने, तो आप इस तरीके से बना करके ज़रूर देखिएगा, आपको इतनी पसंद आएगी कि आप बाकी के सारे तरीके भूल जाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट सी कटहल की सब्जी, ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी है। इसे हम थोड़ा सा हरा धनिया से गार्निश कर देंगे। तो इस तरीके से एक बार कटहल की सब्जी बनाना तो बनता है। आप इसे रोटी, पराठे, चावल किसी से भी खाइए, बहुत ही ज़बरदस्त इसका स्वाद आता है। तो आपको कटहल की सब्जी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।